सिधार्थ मनोतरा की शेर्शा पब्लिक को कैसी लगेगी? ये बॉक्स आफिस पर तो रिलीज नहीं हो रही है, इस बींग प्रेमियर और अमेजान प्राइम वीडियो, तो अमेजान प्राइम वीडियो पर इसका बिजनेस कितना अच्छा रहेगा? वेल्कम टू कोमल नहाटा ओफिशिल, आप समझी गए होंगे, इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं फिल्म शेर्शा को, लेकिन सबसे पहले आपको याद दिला दू, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राब ना किया हो, तो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर कीज़ें. शेर्शा, कैप्टेन विक्रम बत्रा की बायोपिक है, कैप्टेन विक्रम बत्रा is no more, उन्होंने अपनी जान दे दी, he became a martyr in the Cargill War of 1999. आपको याद दिला दू, 1999 में पाकिस्तान और इंडिया के बीच वाड चड़ गया था, और विक्रम बत्रा उस समय नए नए फाज में भड़ती हुए थे, उन्हें एक ऐसा मिशन सौपा गया था, जो शायद impossible लग रहा था, लेकिन विक्रम बत्रा और हमारे आमी मैन, अन्या आमी मैन ने ना सिर्फ वहाँ पहुँच कर पाकिस्तानियों को मूँ तोड़ जबाब दिया, बट 0.4875 का कब्जा भी कर लिया, और उसी कारगिल बार में विक्रम बत्रा माटर बन गए, यानि वो शहीद हो गए, विक्रम बत्रा की ये तो प्रोफेशनल कहानी है, इसके अलावा इस फिल में उनकी पर्सनel स्टोरी भी है, विक्रम बत्रा के एक ट्विन ब्रदर थे, विशाल बत्रा, बोथ played by सिधार्त मलोहत्रा और बच्पन से ही विक्रम बत्रा को फौज में भरती होना था उनका सपना था कि वो आमी मैं बनेगे कॉलेज में उन्हें एक लड़की डिम्पल डिम्पल चीमा यानि कियारा अडवानी से मोहबत हो जाती है डिम्पल भी विक्रम से प्यार करने लगती है लेकिन डिम्पल के पापा इस रिष्टे से खुश नहीं है क्योंकि जहां डिम्पल सिख है सरदार्मी है वहीं विक्रम बत्रा पंजाबी है लेकिन दोनों में इतना गहरा प्यार है कि वो एक दूसरे के बिना रह ही नहीं सकते हैं खेर इस दौरान विक्रम बत्रा का बच्पन का सफना पूरा हो जाता है और वो पौज में बढ़ती हो जाते हैं बढ़ती होते ही वो अपने सीनियर्स को बहुत इंप्रेस करते हैं अपनी डेल डेवल्री से और धीरे धीरे वो सबका दिल जीतने लगते हैं अब दोनों डिम्पल और विक्रम एक दूसरे से महबत करते हैं एक बार जब विक्रम बत्रा अपने घर आते हैं जहां वो आर्मी में भरती है वहां से घर आते हैं तो डिम्पल से भी मिलते हैं और वहां वो डिम्पल से चुपके से शादी कर लेते हैं गुरुद्वारे में और फिर ये कहकर निकल लेते हैं कि मैं आऊंगा और वापस हिंदू राइट्स से हम शादी करेंगे obviously Dimple और Vikram की ये शादी is a secret Pakistan और India की बीच में war चड़ जाती है और उस war में Vikram is at the forefront क्योंकि ये बहुती Java's army man है बहुती dare devil इंसान है और जैसे मैंने पहले भी समझाया 0.4875 को capture करने के लिए Vikram Batra और एक और captain को भीजा जाता है and उस point को capture करने में जो दिलेरी Vikram Batra दिखाते हैं और जो दिलेरी से वो लड़ते हैं वो काबिले तारीफ है लेकिन अफसोस उस war में ही Vikram Batra की मृत्यू हो जाती है and Vikram Batra को परमवीर चक्र से which is the highest honor for an army man उससे नवासा जाता है और उस परमवीर चक्र को accept करने के लिए Vikram Batra के पिता जी पहुंच जाते हैं तो ये कहानी है सारांच में यानि Vikram Batra की family life romantic life and of course professional life तो आईए सबसे पहले dissect करते हैं या यू कहिए analyze करते हैं इस film की story, screenplay and dialogues को इस film को लिखा है Sandeep Shivastav ने story, screenplay dialogues यानि कथा पठकथा और संभादों को Sandeep Shivastav ने लिखा है story तो real life incidence पर आधारित है और इसलिए उसके बारे में कुछ ज्यादा comment करना ठीक नहीं होगा लेकिन ये जरूर कहेंगे कि बहुत सारे facets को ऐसे नहीं पेश किया गया है जिससे की audience को मज़ा है for instance Vikram Batra के उनके family के साथ क्या bonding थी, क्या emotional bonding थी ये बहुत कम scenes में दिखाया गया है similarly, Dimple के साथ जो उनका romance शुरू होता है और blossom होता है तो कोई भी romantic tale में लड़के और लड़की के बीच में जो bond बन जाता है उसका कुछ मज़ा ही और होता है लेकिन ये bond भी ये emotional connect भी बहुत ज्यादा नहीं दिखाया गया है जो दिल को छूले and जो professional काम है उनका, यानि army में लड़ना, as an army man लड़ना of course वो दिलेरी तो बहुत impressive है, लेकिन उन war scenes में भी जो एक patriotic feeling, एक patriotic fervor पैदा होना चाहिए वो नहीं होता है इस प्रकार की कहानी में जहां पर एक दिलेर army man एक young age में martyr हो जाता है और किस हिसाब से martyr होता है, वो आप film देखेंगे तब आपको पता चलेगा तो इस प्रकार की कहानी में आपको बहुत बहुत ज्यादा रोना आना चाहिए लेकिन इस film में रोना इतना नहीं आता है आप अगर weak-hearted है तो आफकोर्स रोएंगे, लेकिन otherwise Sandeep Shreevastraff का जो screenplay है वो बहुत अच्छे से नहीं लिखा गया है and एक scattered सा screenplay लगता है, otherwise Vikram Batra जैसे दिलेर आमी मैन की कहानी परमवीर चक्र से उन्हें नवाजा गया और इतनी कम उम्र में उन्होंने अपनी जान दे डाली that also fighting for the motherland and अपने कलीक को बचा कर खुद की जान दे डाली बहुत ज्यादा sacrifice की बात है और उस कहानी में आपको बाल्टियां भर भर के रोना ना आए तो फिर कुछ तो गड़बर है राइटिंग जहां तक संदीब श्रीवास्तव के डालोग्स का सवाल है इस प्रकार की फिल्म में again हम इस प्रकार की कहानी की बात कर रहे हैं इस प्रकार की फिल्म में कम से कम 10 या 15 जगा पर सीटियां और तालियां बजने वाले डालोग्स होने चाहिए थे लेकिन कुछ डालोग्स अच्छे हैं बाकी डालोग्स बहुत ज्यादा फाइरी नहीं है बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट पैदा करने वाले नहीं है तो ये तो ही बात राइटिंग की आईए अब एक नज़र डालते हैं एक्टर्स के परफॉर्मिंस पर सिधार्थ मलोत्रा ने बत और विक्रम बत्रा और विशाल बत्रा काम ठीक ठाक किया है एक्चुली मेजर रोल तो विक्रम बत्रा का ही है तो उसके बारे में ज्यादा बात करते हैं विक्रम बत्रा जो पहले लेटेनिंट है और उसके बाद कैप्टिल विक्रम बत्रा बन जाते हैं तो सिधार्थ मलोत्रा के परफॉमेंस में ऐसी कोई बात नहीं है कि आपको लगे कि वाकई में ये एक आमी मैन है। शायद इससे पहले हमने इतनी आमी मैन की फिल्में देख ली है और उन फिल्मों में हीरोज ने इतनी तैयारी की इतनी तैयारी से वो कैमरा के सामने आएं कि यहां पर ऐसे लगता है कि सिधार्थ मलोत्रा ने एक नॉमल हीरो की तरह ही काम किया है। आमी मैन का हाव भाव जो होता है, वो ज्यादा देखने को नहीं मिला है। So his performance is fair, इसका यह मतलब नहीं कि he is not good, of course, he has done a fairly good job, but he doesn't really shine. कियारा अढवानी का रोल छोटा है, लेकिन she has looked gorgeous and जो भी काम किया है, उन्होंने बहुत ही अच्छे से काम किया है, बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही समझदारी से अपना कारेक्टर निभाया है, डिंपल का कारेक्टर निभाया है। संदीप जामवाल की भूमिका में, शिव पंडित is very good, and Lieutenant Colonel Y.K. जोशी के रोल में, शताफ फिगर is good, अनिल चरंजीर, जो की सुबेदार बंसिलाल शर्मा बने है, छोटा रोल है, लेकिन he makes his presence amply felt, साहिल वैद, जो विक्रम बत्रा के गहरे दोस्त सनी बने है, छोटा सा रो है, कि उन्हें करने के लिए कुछ बहुत ज्यादा नहीं है, बर जो भी किया है, अच्छे से किया है, पवन चोपड़ा और विजे मीनू, जो विक्रम बत्रा के पेरेंट्स बने हैं, और विजे जे आनंद, और किरन आर्या, जो डिम्पल के पेरेंट्स की भूमिका निवा अताउला की भूमिका में, डेविड ब्राउन, और मोना की भूमिका में, मनमीत कौर, इन्होंने बहुती बढ़िया सपोर्ट लेंड किया है, और चोटे विक्रम बत्रा की भूमिका में, कृष्णा ही टूटेजा, और चोटे विशाल बत्रा की भूमिका में, कवाई aspects पर विश्नु वर्धन के direction में यानि निर्देशन में ये फिल्म बनी है और उनका निर्देशन हम ये कह सकते हैं बहुत ही so so है ordinary है क्योंकि इस प्रकार की film को sensitive handling की ज़रत थी जैसे हमने पहले भी कहा emotional connect नहीं होता है emotions के undercurrent कम है patriotism वाली भावना जागरुप नहीं होती है and बहुत scattered narration है writing as well as narrative is scattered तो ये fault है विश्नु वर्धन डिरेक्टर की फिल्म में संगीत अलग अलग music directors का है राता लंबिया is the best song it is composed and written by Tanishq Barkhji उसके अलावा जैहिंद की सेना written by Manoj Muntashir and music is composed by Vikram Montrose and Ranja lyrics by Anvita Dutt and composed by Jocelyn Royal these two are also appealing numbers of course बाकी जो गाने है they are also good quite good एक गाने का music composed किया है भी प्राक और जानी ने और दूसरे गाने का music है by Javid Mausim and the first song lyrics are by Jani and the second song's lyrics are by Rashmi Viran गानों की choreography could have been much better the background music by John Stuart Eduri needed to be better ताकि emotional appeal और जो patriotic flavor जो है वो खिल के आता उभर करा आता फिल्मे cinematography यानि camera work कमल जीत नेगी का है जो कि बहुत ही बढ़िया है action scenes और stuns को choreograph किया है Stephen Richter और Sunil Rodericks ने जो भी बहुत appealing है बहुत exciting है और production designing Amitre और सुबरता चक्रबरती का है और art direction अभी जीद घोश और विनायक जोशी का है दोनों अच्छे हैं और A.C. कर प्रसाथ की editing ठीक ठाक है तो overall शेर्शा एक बहुत ही औसत किसम की फिल्म है अगर ये box office पर रिलीज होती है यानि सिर्वा घरों में रिलीज होती है तो ये खास business नहीं कर पाती है ये फिल्म आज यानि 12 अगस्त को रिलीज हो रही है और Amazon Prime तो दोस्तों कैसा लगा हमारा review of शेर्शा comment section में जाकर आपके comment जरूर पोस्ट कीजिएगा अगर आपने भी फिल्म देखी है तो हमें ये भी बताईएगा कि आपको फिल्म कैसी लगी और फिल्म में क्या अच्छा लगा thank you शुक्रिया और जैसा मैं हमेशा इन दिनों कहता लगा हमेशा से अच्छा मैं हमेशा आपके लगा तेक्यों क्या बना लाहुन स्क्रियां है अटी विल् tash I you